Welcome back students. तो लास्ट लेक्चर में हमने प्रिपरेशन ऑफ अमाइंस डिस्कस की थी और इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं फिजिकल प्रॉपर्टीज और हमने स्टार्ट किया है चैप्टर नंबर थर्टीन आपके ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का है अमाइंस, नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स या फिर अमाइंस। उसमें देखते हैं फिजिकल प्रॉपर्टीज। तो <clears throat> फिजिकल प्रॉपर्टीज देखो, सबसे पहले जो है that is lower aliphatic amines are soluble in water. Lower aliphatics methane, ethane, propane जो है that is lower aliphatic amines जो सॉल्युबल होते हैं वाटर के अंदर, because they can form hydrogen bond with water molecules. Because उनका जो लोअर एलिफेटिक अमाइंस है उनका जो अल्काइल ग्रुप जो होता है वो इतना ज्यादा बल्कि नहीं होता है जिससे वाटर के साथ, वाटर के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड इजीली बन सकता है, ठीक है। बट अब देखो आगे क्या लिखा देखते हैं। However, solubility decreases with the increase in molar mass of amines due to increase in the size of hydrophilic alkyl part. तो जैसे मैंने बताया स्टेरिक हिंड्रेंस, जैसे जैसे उसका स्टेरिक हिंड्रेंस इंक्रीज होता जाएगा, ठीक है, जैसे जैसे उसका स्टेरिक हिंड्रेंस इंक्रीज होता जाएगा तो जैसे सी एच थ्री जो है उससे बड़ा कौन सा ग्रुप है, C H two, C H three, उससे बड़ा ग्रुप कौन सा है, C H three, C H two, C H two, ठीक है। इस तरह अगर आपको स्टेरिक हिंड्रेंस बढ़ता जाएगा तो फिर उसकी सॉल्युबिलिटी क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। ओके, तो वो आपको याद रखना है। Next, out of butane one ol, ये एक टेक्स्ट बुक के अंदर एक ये पार्ट था इसलिए मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। Out of butane one ol and butane one amine, out of butane one ol and butane one amine, which will be more soluble in water? Amines are soluble in organic solvents like alcohol, ether and benzene. You may remember that alcohols are more polar than the amines and form stronger and form stronger intermolecular hydrogen bonds than what amines. जितने ज्यादा पोलर होंगे, क्योंकि वाटर भी क्या है, पोलर मॉलिक्यूल है, तो जितने ज्यादा पोलर होंगे, ठीक है, जितने ज्यादा पोलर होंगे वो ज्यादा सॉल्यूबल हो जाएगा, वेरी सिंपल। तो that's why you may remember that alcohols are more polar than the amines and form stronger intermolecular hydrogen bond with bonds than amines. किसके साथ? वाटर के साथ। तो now you can conclude के which of the, which of them is more soluble in water and why. तो एक छोटा सा क्वेश्चन आपको कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है जो कभी बोर्ड में भी आ सकता है या फिर जेई में इसके बेसिस पे आपको क्वेश्चन पूछ सकते हैं।
चलो नेक्स्ट पे जाते हैं। देखो therefore order of boiling points of isomeric amines, isomeric amines, isomeric amines primary, secondary और टर्शरी, उसमें सबसे लास्ट में बॉइलिंग पॉइंट, सबसे लास्ट में जो बॉइलिंग पॉइंट जो होगा वो डिक्रीजिंग ऑर्डर में होगा, किसका? टर्शरी अमाइंस का। क्यों? इसका रीजन अभी आपको समझ में आ जाएगा, देखते हैं आगे। देखो intermolecular hydrogen bond in primary amines shown in figure. तो ये देखो आपके टेक्स्ट बुक की फिगर है, यहाँ पे ये हमारे पास प्राइमरी अमाइंस है। प्राइमरी अमाइंस क्यों है? क्योंकि ये जो नाइट्रोजन ग्रुप है सिर्फ एक अल्काइल ग्रुप के साथ ज्वाइंट है, यहाँ पे भी एक अल्काइल ग्रुप है, यहाँ पे भी एक अल्काइल ग्रुप है, यहाँ पे भी एक अल्काइल ग्रुप है। तो इससे क्या हो रहा है कि हाइड्रोजन बॉन्ड बनने के चांसेस, देखो ये एक मॉलिक्यूल है, उसके यहाँ से भी एक हाइड्रोजन बॉन्ड बन रहा है और यहाँ पे भी हाइड्रोजन बॉन्ड बन रहा है, ठीक है। इसलिए जितने हाइड्रोजन बॉन्ड बनेंगे तो उसको तोड़ने में ज्यादा एनर्जी लगेगी, इसलिए बॉइलिंग पॉइंट जो होते हैं वो प्राइमरी अमाइंस के क्या होंगे, ज्यादा होंगे। अब सेकेंडरी के इसके इससे कम क्यों होंगे, तो आप समझ सकते हो कि भाई इसकी जगह हमारे पास क्या आ जाएगा, एक अल्काइल ग्रुप आ जाएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे कोई हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बनेगा, सिर्फ हाइड्रोजन बॉन्ड कहाँ से बनेगा, यहाँ से बनेगा। तो hydrogen bond, number of hydrogen bond कम हो जाएँगे, बॉन्डिंग कम हो जाएगा, तोड़ने में क्या रहेंगे, इजी रहेंगे। और टर्शरी की अगर बात कर लें, ठीक है, तो क्या होगा, टर्शरी में क्या होगा, एक भी हाइड्रोजन अवेलेबल नहीं है, ठीक है, एक भी हाइड्रोजन अवेलेबल नहीं है, जैसे आर, क्योंकि नाइट्रोजन है उसके आसपास कितने हो गए, तीनों तीन हाइड्रोजन हो गए, तो primary, secondary and tertiary. Okay, तो सबसे बॉन्डिंग कम किसमें होगा, टर्शरी अल्काइल में, तो उसमें हमें क्या एनर्जी सबसे कम देनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पे कोई हाइड्रोजन बॉन्ड बनने वाला नहीं है, तो लॉन्ग चेन नहीं बनेगी, लॉन्ग चेन नहीं बनेगी तो सबसे कम मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट किसका होगा, टर्शरी अमाइंस का होगा। ओके, ये पूरा रिएक्शन देख लो, बहुत ही इजी है। अगर आपको एग्जाम में अगर एक्सप्लेन करने के लिए पूछे तो आप ये स्ट्रक्चर के साथ एक्सप्लेन कर सकते हो बॉन्डिंग। जैसे नीचे लिखा हुआ है देखो, tertiary amines do not have intermolecular association due to the absence of hydrogen atom, जो मैंने समझाया वो available for hydrogen bond formation. Hydrogen bond formation ही नहीं होगा क्योंकि हाइड्रोजन ही अवेलेबल नहीं है, क्योंकि वो टर्शरी है, क्योंकि उसके पास तीनों तीन अल्काइल ग्रुप है। नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं। ओके, सो नेक्स्ट Chemical reactions. This is now we are going to chemical reactions of amines. जैसे मैंने पहले भी बताया, इस चैप्टर के रिएक्शंस आपने देखे, बहुत ही इजी हैं और बहुत ही कॉन्सेप्चुअल है। Moreover, amines behave as nucleophiles due to the presence of unshared electron pair. ये आपको मालूम है भाई, अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन पेयर है नाइट्रोजन के ऊपर, तो mostly they can behave as nucleophiles. देखते हैं आगे आगे कौन से कौन से रिएक्शन है। देखो हमारे पास सबसे पहला जो रिएक्शन आ चुका है basic character of amines. Amines वाले कंपाउंड जो होते हैं बेसिक नेचर होते हैं, तो वो सबसे पहले है basic character of amines. Amines being basic in nature react with acid to form salts. ये तो हमारे भी एट्थ क्लास का है कॉन्सेप्ट। कौन सा कॉन्सेप्ट है एट्थ क्लास का? कौन सा कॉन्सेप्ट है? अगर एसिड को हमने रिएक्शन किया किसके साथ, अगर एसिड का रिएक्शन हमने किया, एसिड का रिएक्शन हम करेंगे किसके साथ भाई? बेस के साथ। एसिड का रिएक्शन हम करेंगे बेस के साथ, एसिड प्लस बेस तो gives what? Salt and water. तो सॉल्ट मिलने वाला है। तो यहाँ पे इसका रिएक्शन, ये बेस है और ये क्या हो गया? एसिड, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो हमें क्या मिल रहा है? ये सॉल्ट मिल रहा है। That proves that it is what? It's a basic nature. चलो तो फर्स्ट रिएक्शन और देख लेते हैं। यहाँ पे हम क्या है, एनिलीन बेसिक कंपाउंड है, उसका एचसीएल के साथ रिएक्शन करेंगे तो क्या मिलेगा हमें? एनिलीनियम क्लोराइड। एनिलीनियम क्लोराइड, ये एनिलीन पूरा एचसीएल के अंदर डिसॉल्व हो जाएगा, that is anilinium chloride. Amine salts on treatment with a base like NaOH generate the parent amine. RNH3X, अगर ये कंपाउंड हमने ले लिया, उसका N, NaOH के साथ रिएक्शन करेंगे तो हमें प्राइमरी अमाइन, जो पेरेंट अमाइन हमने जो लिया था, जो हमारा अमाइन था, वो अमाइन हमें वापस मिल जाएगा। कौन सा अमाइन था हमारे पास? आर एन एच टू, जो हमारा प्राइमरी अमाइन जो था, ठीक है। यानी यहाँ पे देखो, अगर इसको मैं बता दूं इस, इसी रिएक्शन को, तो हम किसके साथ, NaOH के साथ अगर हमने रिएक्शन कर लिया, किसका, इसका NaOH के साथ रिएक्शन कर लिया, तो हमें वापस क्या मिलने वाला है, जो हमने पेरेंट अमाइन लिया था आर एन एच टू मिल जाएगा वापस। ओके, तो इजी गोइंग रिएक्शन है। That, that proves what? Basic nature of, basic nature of amines.
ओके, तो नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं क्या है। यस, बेसिक नेचर है, तो जैसे हम इक्विलिब्रियम पढ़ चुके हैं तो उसके अंदर क्या आएगा, डिसोसिएशन कांस्टेंट ऑफ बेस। तो यहाँ पे देखो which amines have unshared pair of electrons on nitrogen due to they, they behave as Lewis base, they can donate the electron, तो that is Lewis base. Basic character of amines can be better understood in terms of KB and pKb values, जो आप जानते हो। तो देखो यहाँ पे एक हमें बेस लिया हुआ है, ये बेस लिया हुआ है, उसका हम हाइड्रो, हाइड्रोजन के, वाटर के साथ रिएक्शन करेंगे तो हमें क्या मिल रहा है, ये दो आयंस मिल रहे हैं, कॉन्जुगेट एसिड्स एंड बेस, जो आपने इलेवेंथ में पढ़ा है, कॉन्जुगेट एसिड्स एंड बेस। उसका अगर हमें इक्विलिब्रियम कांस्टेंट निकालना है तो हम क्या करेंगे, प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट, और उसका पी के बी की वैल्यू हम पीएच का जिस तरह फॉर्मूला होता है उसी तरह हम पी के बी की वैल्यू भी हम फाइंड कर सकते हैं, जो हमने कार्बोक्सिलिक एसिड के चैप्टर में भी देखा था। और उस वक्त मैंने ऐसा कॉन्सेप्ट आपको वहां पे भी बनाया था, तो याद रख लेना, larger the value of K B smaller the value of P K B. और क्यों, ये दोनों इनवर्स फंक्शन है, वो भी आपको समझाया था। और smaller the value of P K B that mean stronger is the base, क्योंकि के बी जितना बड़ा होगा उतना ही ज्यादा डिसोसिएट होगा और उतना ही ज्यादा अच्छा क्या होगा, वो स्ट्रॉन्ग बेस बनेगा। ठीक है, तो that means it shows what basic character. ये, ये भी शो करता है क्या, बेसिक कैरेक्टर शो करता है। सबसे पहला हमारा रिएक्शन देखा हमने केमिकल रिएक्शंस में, सबसे पहला बेसिक कैरेक्टर ऑफ अमाइंस। ठीक है, अब इसका आगे का हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे फैक्टर्स अफेक्टिंग बेसिसिटी। कॉन्सेप्चुअली अच्छा, थोड़ा सा ज्यादा है, ठीक है, तो नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे factors affecting basicity. Okay students, तो इसका नेक्स्ट लेक्चर में वीडियो आपको अगर आप, अ, अटेंड करना हो तो जब भी वीडियो अपलोड होगा आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दो, लाइक करो और शेयर करो और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दो। जैसे वीडियो अपलोड होगा आपके पास मैसेज पहुंच जाएंगे। Okay, thank you very much.